तो फ्रेंड्स, ये हमारा sugam history class 8 है और इससे पहले हमने अति लघु देखा और लघु देखा। अब हम लोग इस वीडियो में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखेंगे। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है, अंग्रेजी सरकार तथा आदिवासियों में संघर्ष के क्या कारण थे? तो यहाँ पे उत्तर होगा, अंग्रेज ज़्यादा से ज़्यादा लगान प्राप्त करने के फेर में जंगलों तक भी पहुँच गए। उन्होंने आदिवासियों को उनकी ज़मीन से बेदखल कर दिया। आदिवासी मानते थे कि उनके पूर्वजों ने जंगलों को साफ कर उसे खेती के लायक बनाया है, इसलिए ज़मीन के मालिक वे स्वयं हैं, ठीक है, स्वयं हैं। इसके लिए उन्हें किसी को किसी तरह का लगान या कर देने की आवश्यकता नहीं है। जबकि अंग्रेज़ों ने नई लगान व्यवस्थाओं के तहत उनके द्वार द्वारा जोती जाने वाली ज़मीनों को भी सरकार दस्तावेजों में दर्ज कर लिया और उनके ऊपर भी अन्य किसानों की तरह लगान की राशि तय कर दी। लगान की राशि चुकाने के लिए उनकी ज़मीन नीलामी होने लगी, फिर महाजनों के कब्जे में जाने लगे, ठीक है, या फिर महाजनों के कब्जों में जाने लगा। अब वे झूम खेती नहीं कर पाते थे। अलग अलग ज़मीनों पर खेती करने की उनके उनको आज़ादी भी नहीं रही। सरकारी कर्मचारियों ने कर्मचारियों के उन तक पहुंचने का भी उन पर बुरा असर हुआ। इन सभी कारणों से अंग्रेजी सरकार तथा आदिवासियों में संघर्ष हुआ था। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, आदिवासियों पर अंग्रेजी संपर्क का क्या प्रभाव पड़ा? अंग्रेजों के संपर्क के कारण आदिवासी आदिवासी कबीलाई व्यवस्था में कई परिवर्तन हुए। अंग्रेज ने धीरे धीरे उनके क्षेत्रों पर पूर्ण नियंत्रण कर लिया और जंगलों को सरकारी संपत्ति घोषित कर दिया। कई क्षेत्रों में आदिवासियों के प्रवेश, शिकार और झूम खेती पर रोक लगा दी गई। इससे आदिवासी बेरोजगार हो गए और उन्हें मजदूरी करने के लिए बाध्य होना पड़ा। वे सरकार, व्यापारी तथा महाजनों के शोषण का महाजनों के शोषण का शिकार हो गए। अंग्रेजी शासन ने उनकी प्राचीन परंपराएं, रीति रिवाज, कबीलाई व्यवस्था, झूम खेती तथा धर्म में बदलाव ला दिया। तो ये कुछ परिवर्तन हुए थे। अब हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन है, आदिवासी मजदूरों का शोषण कहाँ तथा कैसे होता था? तो अंग्रेजों के संपर्क में आने से आदिवासी मजदूरी करने के लिए बाध्य हो गए। जंगल की देखभाल, खेती तथा रेलवे के लिए सस्ते मजदूर के रूप में अंग्रेजों के लिए मजदूरी की, जिसमें अंग्रेजों की आमदनी में वृद्धि हुई। ठीक, वो मजदूर बन गए थे और इसके लिए अंग्रेज के लिए काम करते थे, ठीक है, मजदूरी के रूप में, जिसमें अंग्रेजों की आमदनी हुआ तो एक प्रकार से ये शोषण ही हुआ, ठीक है। अंग्रेजी सरकार ने रेशम उत्पादन में आदिवासी मजदूरों को रखा था।
हजीर हजारीबाग के संथाल रेशम कीट का पालन करते थे, जो संथाल आदिवासी थे। इसके लिए कंपनी ने एक कंपनी के एजेंट इनको कर दिया करते थे, ठीक है, कर दिया करते थे। एक हज़ार इनको जो है एक हज़ार कृमि कोषों के लिए मजदूरों को तीन से चार रुपया दिए जाते थे। रेशम व्यापारी से व्यापारियों तथा एजेंटों को खूब लाभ होता था। तो यहाँ पर भी शोषण हुआ, ठीक है, क्योंकि उनको कम पैसा दिया जाता था, तीन से चार रुपया, जबकि जो व्यापारी होते थे, एजेंट होते थे, उनको ज़्यादा लाभ होता था। उसी प्रकार असम के चाय बागान के मालिकों ने भी आदिवासियों का शोषण किया। ठेकेदारों द्वारा इनको असम लाया जाता था और कम वेतन पर इनसे काम करवाया जाता था। झारखंड की कोयला खदानों में भी इन्हें मजदूर के रूप में रखा जाता था। ठेकेदार इनके साथ बुरा व्यवहार करते थे और उनको घर नहीं जाने देते थे। तो ये शोषण था। और जगह का नाम जैसे हजारीबाग हुआ, ठीक है, झारखंड हुआ और असम हुआ, ये सब। चौथा नंबर क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा कौन था, जनजाति विद्रोह में उसकी क्या देन है? बिरसा मुंडा का जन्म पंद्रह नवंबर सन अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को छोटा नागपुर में हुआ था, ठीक है। अब वैसे बुक में कुछ और होगा, वो तो दशक लिखा हुआ अठारह सौ सत्तर के दशक में, तो लेकिन एक्चुअली ये पंद्रह नवंबर सन अठारह सौ चौहत्तर को छोटा नागपुर में नागपुर में हुआ था। उसके पिता का नाम सुगना मुंडा एवं माता का नाम कदमी था। बिरसा को शिक्षा दीक्षा चाईबासा के एक जर्मन मिशन स्कूल में हुई थी। शुरू में कुछ मुंडाओं के साथ मिलकर उसने ईसाई धर्म को स्वीकार कर लिया, पर बाद में ईसाई धर्म से असंतुष्ट होकर फिर मुंडा बन गया। उसके मन में अंग्रेजों एवं जमींदारों के प्रति आक्रोश की भावना ने ही मुंडा विद्रोह को जन्म दिया। अठारह सौ पंचानवे में बिरसा को उसके कुल देवता सिंह बोगा से एक नए धर्म की प्रतिपादन की प्रेरणा मिली, जिसके अनुसार उसने अपने आप को भगवान का अवतार घोषित किया और अंग्रेजी शासन का अंत करने का बीड़ा उठा लिया, ठीक है। उसने अपने कई अनुयायियों के साथ अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी और लड़ाई लड़ी और रांची के एक जेल में दो जून उन्नीस सौ को हैजा की बीमारी से उसकी मृत्यु हो गई। पर उसके मृ-, उसके पर उसके द्वारा शुरू किया गया मुंडा विद्रोह जारी रहा। परिणाम स्वरूप अंत में मुंडा आंदोलन मुंडा आंदोलन ने ब्रिटिश सरकार को झुका दिया, ठीक है, और उन्हें जनजाति समाज को संरक्षण दिया व विशेष सुविधा भी, ठीक है, संरक्षण भी दिया और विशेष सुविधा भी दिया। तो ये थोड़ा सा डिटेल में दिया हुआ है कि बिरसा मुंडा का जन्म पंद्रह नवंबर सन अठारह सौ चौंतीस में छोटा नागपुर प्रमंडल के तमाड़ थानांतर्गत अलीहातू गांव के निकट एक छोटे से क्षेत्र चलकद में हुआ था। तो ये हमारा था तीसरा और चौथा यहाँ पे हो गया। तो ये हमारा दीर्घ यहीं पे समाप्त हो जाता है। तो वीडियो के पे एंड करते चल अपना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।